हेलो एंड वेलकम मैं हूँ कोमा सिंग और आप देख रहे हैं टुड़े जहां पर होता है आपका फिल्म इडस्ट्री से दारेट कनेक्शन अज देवगन निभायेंगे गंगुबाई काठ्यावाडी में पठान डाकैत करीम लाला का किरदार निर्देशक संजलीला भंसाली की अगली फिल्म गंगुबाई काठ्यावाडी काफी चर्चा में हैं फ्लोर पर आने से पहले ही फिल्म काफी सुर्क्या बटोर रही हैं आलिय भट्ट स्टार इस फिल्म को लेकर एक और नई रिपोर्ट की चर्चा हैं बताया जा रहा है कि आप 20 साल बासंजलीला भंसाली अजे देवगन को अपनी नई फिल्म में साइन करने जा रहे हैं और गंगुबाई काठ्यावाडी में पठान टके करिम लाला का किरदार निभाएंगे अजे देवगन गंगुबाई काठ्यावाडी अब तक की चर्चा ये है कि अजे की भूमी का काफी स्ट्रॉंग है और वे एक सुनेरी भूमी का निभा रहे हैं जो गंगुबाई को व्यपार सिखाते हैं और उनसे प्यार भी करते हैं एक और अफ़ा यह भी है कि अजे की भूमिका पूरी नहीं है लेकिन एक विशेस उपस्ति थी जो बहुत ही जादर लिलचस्प होगी अब अजे गंगुबाई काठ्य बाड़ी में खुंखार करिम लाला का किर्दार निभाएंगे और इसकी फुस्ट्री भी हो गई है करिम लाला को खुद मॉंबाई का सबसे बड़ा डॉन हनीव मिर्जा भी उसे डॉन कहके बुलाया करता था करिम लाला की तसक्री समयत कई और गैर कानूनी धंदों में उनके नाम की तूती बोलती थी करिम लाला बॉंबाई के पठानों के कॉट फादर थे हजी मस्तान और वर्द राजन मुदलियार सही तीन पौराणिक माफिया डॉन में से एक जिन्होंने 1960 और 1970 के दशक में सहर पर शाषन किया था हाला कि अंडर वर्ड में एक भैभीत नाम करिम लाला को उन सभी समयधाय के लोगों की मदद के लिए भी जाना जाता था जो अपनी समस्याओं के साथ निराशास में उनके पास जाते थे सूत्रों का कहना है कि करिम लाला का दिल कोमल था और रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि गंगोबाई में आलिय कमाथिपुरा की मैडम यानि सरदार का रोल करेंगी वहीं इस फिल्म में अजे देवगन गंगोबाई यानि आलिय के लवर के रोल में नज़र आएंगे जिसने गंगोबाई को सपोर्ट किया था बताते कि अजे देवगन अपने फिल्म ताना जी को लेकर सुर्खियों में चल रहे हैं ये फिल्म एक बायोग्राफिकल पेडियर ड्रामा है और ये फिल्म ताना जी मालसुरे की जिन्दगी पर भी आधारित है चाले में अजे देवगन ने इस फिल्म से अपना लुक शेर किया था खास बात यह है कि अजे की कर्येर की ये फिल्म सौवी बॉलिवुड फिल्म है तो फ्रेंड्स आप कितना एक्साइटेड हैं अजे की गंगुबाई काठियावारी को लेकर ये हमें जरूर बताए और जोड़े रहें आप हमारे चैनल टुडेज पर हम हाजर होंगे और भी लेटेस अपडेट के साथ तब तक के लिए देखते रहें आप हमारा चैनल और इसके साथ ही आप हमारे न्यूस टुडेज डाट कम पर भी देख सकते हैं और यूटूब पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं thank you so much keep watching today's for more news